आप बहुत सारा काम करते हैं, बहुत सारी मेहनत करते हैं, लेकिन ऑफिस में किए गए काम की प्रशंसा नहीं मिलती। आपके बॉस कभी नहीं कहते कि बहुत बढ़िया काम करते हो, बहुत अच्छा काम करते हो, काम की प्रशंसा नहीं मिलती हो। क्या करेंगे? रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अर्पित करिएगा। एक तांबे का छल्ला जरूर धारण करिएगा और जहां पर आप काम करते हैं उस काम के डेस्क पर उगते हुए सूर्य का एक चित्र लगाइएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अपनी पेन, अपनी कलम दूसरों को मत दीजिएगा। अगर आप ऐसा करते हैं ये उपाय, तो आप काम तो अच्छे से कर ही पाएंगे, काम की प्रशंसा भी जरूर होगी। ऑफिस में राजनीति बहुत ज्यादा कहीं-कहीं पर होती है कि आपके अपने सहयोगी, आपका बॉस आपसे ईर्ष्या करता है, आप आगे ना बढ़ें इसके लिए राजनीति करता रहता है, ऐसी संभावना भी बनती है। तो अगर ऑफिस की राजनीति से, पॉलिटिक्स से परेशान हैं तो क्या करेंगे? रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अर्पित करिएगा। इसके बाद आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिएगा और जहां पर आप काम करते हैं एक पीले कागज पर लाल पेन से लिख करके वहां पर गायत्री मंत्र लगाइएगा। अगर आप ऐसा करते हैं, ऑफिस में राजनीति होती रहे या ना होती रहे, आप उस राजनीति के शिकार नहीं होंगे, उससे निश्चित रूप से बच जाएंगे। देखिए, बुध वो ग्रह होता है जो हर स्थिति परिस्थिति में आपको एडजस्टमेंट करवाता है। अगर बुध कमजोर होता है तो ऑफिस की हर चीज से प्रॉब्लम होती है, आदमी अपने ऑफिस में एडजस्ट नहीं कर पाता, चाहे चीजें तमाम रूप से बेहतर क्यों ना हो। तो अगर खुद एडजस्ट करने में समस्या हो रही है तो क्या करेंगे? रोज स्नान करना शुरू करिए, रोज सुबह नहाइए, नमः शिवाय का 108 बार सुबह और 108 बार शाम को जप करिए। चंदन की सुगंध का प्रयोग जरूर करिए। एक पेरी डॉट या एक मोती सलाह लेकर के धारण करें, आपका मेंटल लेवल इंप्रूव होगा और आप बड़ी आसानी से एडजस्ट कर पाएंगे।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।